सो हेलो गाइस, आज हम लोग करने वाले हैं एक ऐसे जिसका नाम है the poor relation, जो लिखा गया है by Charles lamb. Video start करने से पहले अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इसके राइटर Charles lamb के बारे में कुछ बता देता हूँ। Charles lamb का बर्थ हुआ था टेंथ फरवरी 1775 में और इनकी डेथ हुई थी 27 दिसंबर 1834 में। ये अपने टाइम के एक बड़े ही फेमस राइटर थे और इनका बेस्ट वर्क था एसे ऑफ एलिया। और ये एसे जो अभी हम पढ़ रहे हैं ये पब्लिश हुआ था 1919 में। तो ये थी जानकारी राइटर के बारे में और इस एसे के बारे में। अब हम एसे स्टार्ट करते हैं। इस एसे का टाइटल है poor relation और राइटर के हिसाब से poor relation का मतलब है वो रिश्तेदार जिनके पास ज़्यादा पैसा नहीं है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि वो लोग जो ज़्यादा धनी नहीं हैं, जो ज़्यादा रिच नहीं हैं। ऐसे की स्टार्टिंग में Charles lamb poor relation के बारे में बताते हैं कि असल में ये है क्या। Charles lamb के हिसाब से poor relation एक बहुत ही इर्रेलेवेंट सी चीज़ है। Charles lamb का कहना है कि poor relation is kind of a absurd shadow that always follows you. कहने का मतलब कि poor relation एक बहुत ही इलॉजिकल सी परछाई है जो हमेशा हमारे साथ रहती है। वो कहते हैं कि poor relation एक तरीके से एक इर्रेलेवेंट और बहुत ही अनोइंग सी चीज़ है जो किसी को भी असल में पसंद नहीं आती, लेकिन फिर भी सबकी लाइफ में होती है। Charles lamb अपने एक पुअर रिलेटिव की कहानी बताते हैं। Charles lamb कहते हैं कि वो एक ऐसा इंसान था जिसके दरवाजे पर नॉक करने से ही, उसके दरवाजे पर खटखटाने से ही उसके आने का पता चल जाता था। आगे Charles lamb कहते हैं कि ये पुअर रिलेटिव्स हमेशा उन दिनों में आते हैं जब आपके घर कोई ना कोई डिनर के लिए आया होता है। ये लोग तब नहीं आते जब आप एकदम अकेले और फ्री बैठे होते हैं, और ये वहाँ आकर बड़े ही अजीब तरीके से बिहेव करते हैं। या तो ये बहुत ही फैमिलियर बिहेव करेंगे या ये बहुत ही शाय तरीके से बिहेव करेंगे, जैसे ये हमारे घर पहली बार आए हों। यहाँ तक कि घर के सर्वेंट्स भी इन्हें देखकर कंफ्यूज हो जाते हैं कि वो इन्हें किस तरीके से ट्रीट करें, एक नए पर्सन की तरह या फिर कोई पुराने पर्सन की तरह।
Charles lamb कहते हैं कि ऐसे लोग हमेशा पुरानी कहानियाँ छेड़कर बैठ जाते हैं ताकि वो एक अच्छी कन्वर्सेशन स्टार्ट कर सकें, अच्छी बातचीत स्टार्ट कर सकें। लेकिन उनकी ये कोशिश हमेशा बेकार जाती है। और जब ये सब कुछ कर कर देख लेते हैं और तब भी अच्छे से बातचीत नहीं हो पाती तो ये आसपास पड़ी चीज़ों का प्राइस पूछने लग जाते हैं। जैसे कि ये सोफ़ा कितने का है या वो कर्टन्स कितने के हैं, कहाँ से लिए, ये लैंप कितने का है। और ऐसे सवाल पूछकर कोई ना कोई बात शुरू करने की कोशिश करते हैं। लेकिन Charles lamb कहते हैं कि ऐसे लोगों की प्रेजेंस सिर्फ एक ऑकवर्ड माहौल क्रिएट करती है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। और इनकी इस हरकत की वजह से हमें बहुत बार अपने मेहमानों के सामने शर्मिंदा होना पड़ता है। अब आगे Charles lamb इलस्ट्रेट करते हैं फीमेल poor relation को। Charles lamb का कहना है कि female poor relation male poor relation से काफ़ी हद तक और भी ज़्यादा ख़राब है। लैम का कहना है कि मेल poor relation जब आपके घर आते हैं तो वो बहुत ही ऑर्डिनरी और सादे से कपड़ों में आते हैं, लेकिन फीमेल poor relation इससे बिल्कुल ही उल्टा है। वो हमेशा सड़े और फटे पुराने कपड़े पहनकर आती हैं। इनके कपड़े देखते ही पता चल जाता है कि इनकी इकोनॉमिक कंडीशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब है और इनके घर पर आते ही कहीं ना कहीं एक ऑकवर्ड सा माहौल क्रिएट हो जाता है। और अब आगे ऐसे में Charles lamb ने अपने दोस्त मिस्टर डब्ल्यू के बारे में बताया है, जो इनके साथ ही ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ा करता था। Charles lamb कहते हैं कि मेरा दोस्त मिस्टर डब्ल्यू अपनी पर्सनैलिटी पर बड़ा प्राउड करता था और उन्हें अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट बड़ी प्यारी थी, लेकिन असल में मिस्टर डब्ल्यू एक पुअर फैमिली को बिलोंग करते थे। इनके फादर एक हाउस पेंटर का काम करते थे और ज़्यादा पैसे ना होने की वजह से उन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के पास ही एक रूम लेकर रहना शुरू कर दिया था। मिस्टर डब्ल्यू इस बात से बहुत ज़्यादा परेशान थे कि कहीं यूनिवर्सिटी में सबको उनकी फैमिली कंडीशन का पता न चल जाए और वो इस बात से थोड़ा स्ट्रेस में भी थे। और एक वक्त ऐसा आया कि मिस्टर डब्ल्यू अपनी गरीबी की बात को टॉलरेट नहीं कर पाए और इसी वजह से उन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ना छोड़ दिया और जाकर आर्मी ज्वाइन कर ली। लेकिन कुछ सालों बाद पोर्चुगल वॉर के टाइम पर उनकी डेथ की खबर उनके घर आई, मतलब कि वो वॉर में शहीद हो गए।
और अपनी दोस्त की कहानी बताते हुए ही Charles lamb फिर से कहते हैं कि poor relation एक बहुत ही अनकंफर्टेबल और बुरी चीज़ है। और यही बोलते हुए वो आगे अपने फादर के फ्रेंड की कहानी सुनाते हैं, जिनका नाम था जॉन बिलेट, जो हर सैटरडे को उनके घर डिनर करने के लिए आया करते थे। Charles lamb कहते हैं कि वो एक बड़े अच्छे जेंटलमैन थे, जो हमेशा ब्लैक कलर के ड्रेस में तैयार होकर उनके घर खाना खाने आते थे। Charles lamb जब भी उस आदमी को देखा करते थे तो उन्हें लगता था कि ये आदमी बहुत ही रिच और हाई क्लास को बिलोंग करता होगा। अब आगे ऐसे में Charles lamb ने अपने गेस्ट के साथ हुआ एक सीन एक्सप्लेन किया। उन्होंने कहा कि एक दिन वो सब लोग बैठकर डिनर कर रहे थे। उसी वक्त Charles lamb की आंट ने गेस्ट की इंसल्ट कर दी, क्योंकि जो गेस्ट उनके घर आए थे उन्होंने खाना खाने से मना कर दिया और वो कह रहे थे कि उन्हें ज़्यादा भूख नहीं है, उनका पेट भरा हुआ है। लेकिन Charles lamb की आंट ने उन्हें ताना देते हुए कहा कि खा लो खा लो, ऐसा खाना तुम्हें वैसे भी रोज़ नहीं मिलता। अब ये बात सुनते ही Charles lamb के घर पर जो गेस्ट आए थे वो थोड़ा नाराज़ हो गए और उसी वक्त Charles lamb के जो गेस्ट थे उन्होंने आंट की ये बात सुनी, लेकिन वो चुपचाप बैठे रहे, उन्होंने आंट को कुछ नहीं कहा। लेकिन शाम के टाइम उसी गेस्ट ने एक आर्ग्यूमेंट के दौरान इस बात का जवाब देते हुए कहा कि ये जो तुम्हारी आंट हैं ये बहुत ही ज़्यादा बूढ़ी हो गई हैं और इनका सोचने का तरीका बड़ा आउटडेटेड हो चुका है। और ये था Charles lamb के घर पर आए हुए गेस्ट का पूरा सीन। और कुछ दिनों बाद यही गेस्ट जो Charles lamb के घर पर आए थे इनकी डेथ हो जाती है, लेकिन मरने से पहले ये इतना पैसा छोड़ जाते हैं जितने में इनका अंतिम संस्कार वगैरह आराम से किया जा सकता था। Charles lamb कहते हैं कि ये आदमी बड़ा ही डिग्निटी वाला था, मरने के बाद भी इसने किसी से पैसों के मामले में किसी से मदद नहीं मांगी या इस पर किसी और ने खर्चा नहीं किया। मरने से पहले ही ये अपने अंतिम संस्कार के लिए पैसे छोड़ कर गया था ताकि इसका अंतिम संस्कार आराम से हो सके। और यहीं पर Charles lamb ऐसे को एंड करते हैं और एंड में वो कहते हैं कि ये poor relation एक बहुत ही इर्रेलेवेंट और अजीब सी चीज़ है, लेकिन ये सबकी लाइफ में कहीं ना कहीं होती है। सो ये था ऐसे। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.